हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks. अगर आप भी मेरी तरह यूजर हैं OnePlus Nord के और पुराने फैन रह चुके हैं आप MIUI के, तो यार मुझे तो बहुत ही ज़्यादा हैबिचुअल हूं मैं MIUI का, क्योंकि पिछले चार साल से MIUI का फ़ोन यूज़ कर रहा था। अब जो है MIUI वाले फीचर्स जो है मुझे नहीं मिल रहे हैं मेरे Nord के अंदर। तो आप Nord के अंदर फीचर ला सकते हो MIUI वाले, कुछ कुछ ज़्यादा नहीं। सबसे पहला चीज़ जो है वो ये है कि आप लॉन्चर ला सकते हो MIUI का, क्योंकि ये जो पोको लॉन्चर होता है जो कि प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, आप अगर उसको डाउनलोड कर लें तो बहुत हद तक जो है आप अपने फोन के इंटरफेस को चेंज करके जो है MIUI का इंटरफेस ला सकते हो। उसका सेटअप जो है बहुत ही ज्यादा इजी है। ओके, तो यहाँ पे आपको एक और चीज देखने को मिल जाएगी, वो है भाई ऐप ड्रॉर, ऐप ड्रॉर नहीं ऐप वॉल्ट जो बोल लो यार इसको, Control Center, सॉरी इसका नाम है Control Center, माफ करना। तो जो आईफोन की कॉपी की थी MIUI ने, आप इसको अपने OnePlus Nord के अंदर भी डाल सकते हो। कैसे डाल सकते हो, बहुत ही सिंपल स्टेप है। इसके लिए आपको प्ले स्टोर पर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है MIUI control center, MI control center लिखना आ जाएगा, ठीक है। ये ऐप है, आप देख सकते हो MI Control Center. इसको डाउनलोड करने के बाद आपको दो तीन परमिशंस देने होंगे, अलाउ करना होगा और यहाँ पे रनिंग जो है इसे ऑन करना है। आपको नोटिफिकेशन शेड चुनना है। अगर आप चाहो तो नॉर्मल MIUI का भी नोटिफिकेशन शेड आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमको भाई Control Center चाहिए पूरा का पूरा, तो ये लो Control Center इधर और नोटिफिकेशन शेड इधर, इस तरह से जो है दो हिस्से में बढ़ जाएगा। अब इसमें कुछ और चीजें भी मिलेगी आपको, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो नोटिफिकेशन Control Center, ठीक है। उसके बाद लेआउट, इसके लेआउट में भी आप काफी कुछ जो है चेंजेस कर सकते हो। जैसे कि लेआउट में हम चलते हैं, यहाँ पे आप साइज सेट कर सकते हो, एनिमेशन सेट कर सकते हो, मीडिया का जो है आइकन वगैरह सेट कर सकते हो और बाकी सारी चीजें जो है वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। साथ ही साथ कलर्स भी आप ऐड कर सकते हो कि किस कलर का आपको क्या चाहिए, कैसा नोटिफिकेशन का बैकग्राउंड चाहिए, कौन सा टेक्स्ट कलर चाहिए, ब्राइटनेस कैसा होगा, डायनेमिक कलर क्या होगा, टिंट एक्शन क्या होगा। उसके बाद जो है डाटा यूजेज भी आप देख सकते हो, इसमें क्या क्या आप देख सकते हो। लाइक देखो मैंने यहाँ पे डाटा यूजेज ऑन किया, परमिशन दिया, ठीक है। डेली का डाटा यूजेज जो कि Nord के अंदर डेली का डाटा यूजेज नहीं दिखता है, और यहाँ पे आप ये देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हैं आप डाटा जो है हमारा यहाँ दिख रहा है कि आज हमने कितना कंज्यूम किया है। और ये फीचर यार कसम से मैंने खुद अभी देखी, मैंने जब इसकी पहले टेस्टिंग की थी तो मैंने ये फीचर नहीं देखा था। साथ ही साथ आप यहाँ पे वार्निंग वगैरह भी सेट कर सकते हैं जो कि आपको OnePlus Nord में नहीं मिलता है बाय डिफॉल्ट। इसके अलावा एज ट्रिगर का भी ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे भी आप थोड़े बहुत जो है कस्टमाइजेशन कर सकते हो। उसके बाद जो है यहाँ पर आपको हेड्स अप यानी कि जो नोटिफिकेशन आएगा वो किस तरह आएगा वो सब जो है यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस भी दिए गए हैं जिनको आप देख के अपने हिसाब से यूज कर सकते हो, जैसा आप चाहो यूज करना वैसा आप यूज कर सकते हो। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं कि इसको डाउनलोड कैसे करना है, तो प्ले स्टोर पर इसकी भी लिंक अवेलेबल है, पोको लॉन्चर की भी अवेलेबल है, दोनों ही आप डाउनलोड कर सकते हो। फोन के लिए अगर जैसे देख सकते हो आप, मैंने टेम्पर्ड ग्लास लगा रखा है, एकदम एज टू एज है, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
और ये टेम्पर्ड ग्लास लगाने के बाद बिना कवर के भी मैं फोन यूज करूं तो मेरे फोन पे कोई स्क्रैच जो है नहीं आने वाला, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद कैमरा ग्लास भी मैंने लगा रखा है, जिससे कि मेरा पीछे का कैमरा भी प्रोटेक्ट है। साथ ही साथ पीछे मैंने एक ट्रांसपेरेंट स्क्रीन लगा रखी है, जिससे कि पीछे स्क्रैच आने के चांसेस खत्म हो चुके हैं। तो मैं बिना कवर के भी फोन इजीली लेके घूमता हूं, क्योंकि फोन काफी स्लिम है, तो बिना कवर के यार इसकी एक अलग ही लुक मिलती है। साथ ही साथ इस स्क्रीन के अंदर आपका OnePlus का टैग नहीं छिपता है, OnePlus का टैग भी जो है वो लगा रहता है। खैर, जो खास बात है, अगर आपको ये वॉलपेपर चाहिए इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। बाकी मैं मिलूंगा अगली वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही। कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिस ना हो, क्योंकि OnePlus Nord पर अभी मैं बहुत सारी वीडियोस बनाने वाला हूं जो बैक टू बैक चैनल पे आती रहेगी। और हाँ, happy independence day. Sorry sorry मैंने कल वीडियो शूट ही नहीं किया, तो मैं कल कुछ बोल ही नहीं पाया, घर में कुछ काम चल रहा था तो मैं बिजी था। बट ठीक है यार, सबको मेरे तरफ से मुबारक हो।